हाय दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम, कैसे आप लोग? मेरा नबील है। अगर आपके पास एयरपॉड्स 4 है या एयरपॉड्स प्रो 2 है तो आपको नया फर्मवेयर अपडेट देखने मिलने वाला है। तो ये है मेरे एयरपॉड्स 4, इसके लिए नया फर्मवेयर आया है। ये कौन सा फर्मवेयर है ये चेक करते हैं। सबसे पहले सेटिंग में चलते हैं और यहाँ पे अपने एयरपॉड्स आ जाते हैं और इसको ओपन करना, कनेक्ट करने के बाद ये दिखाएगा। तो यहाँ पे 7B20 है एक तो फर्मवेयर वर्जन, और दूसरा यहाँ पे जो है एयरपॉड्स प्रो 2 के लिए आया है, वो क्या है वो देखते हैं। यहाँ पे बैक हो जाता हूँ मैं, एयरपॉड्स प्रो 2 ओपन करता हूँ और ये फर्मवेयर जो है दूसरा है जो मेरे एयरपॉड्स प्रो 2 के लिए आया है। यहाँ पे क्लिक कर लेंगे और नीचे जो है चले जाएंगे स्क्रॉल करके, और यहाँ पे ये है 7B21। तो ये जो दो फर्मवेयर आए हैं जो मैं आपको बता रहा हूँ, इनको अपडेट कैसे करना है, इनमें क्या कुछ नया खास सब चीज चेक करेंगे। तो यहाँ पे सबसे पहले how to update, तो अपडेट करने का तरीका बहुत सिंपल है और इस बार इसके अंदर एक चेंज भी आया, मतलब इसके अंदर एक थोड़ा सा जो है पॉजिटिव चेंज मैं बोलूंगा आया है। वो ये है कि क्विकली यहाँ पे फर्मवेयर अपडेट हो रहा है पहले के मुकाबले। अपडेट कैसे करना है, आपको अपने एयरपॉड्स को ओपन करना है, कान में इनको पहनना है। सबसे पहले तो चेक कर लीजिए, कभी कभी ऑटोमेटिकली ये अपडेटेड होते ही है, इनफैक्ट ये ऑटोमेटिकली अपडेट होते हैं, इनको मैनुअली आप कर नहीं सकते। लेकिन अगर अपडेटेड नहीं है, यहाँ पे जाके आप देख रहे हो कि अपडेटेड नहीं है, पुराना फर्मवेयर दिखा रहा है, तो आप क्या करेंगे, सिंपली इनको पहनेंगे, थोड़ा सा यूट्यूब सुनेंगे, यूट्यूब पे वीडियोस देखेंगे, कुछ भी करना है आपको कीजिए, रेगुलर यूज कीजिए पांच मिनट, और उसके बाद फिर से इनको केस में डाल दीजिए। कभी कभी केस की बैटरी कम होती है तभी अपडेट नहीं होती, तो बैटरी को एक बार चार्ज करना, यानी कि केस को चार्ज कर लेना। एक बार आपने इसको वापस केस में रख दिया तो ऑटोमेटिकली ये थोड़ी देर के अंदर ही अपडेट हो जाएंगे और आपको नया फर्मवेयर देखने मिल जाएगा। अब क्या है इस अपडेट में नया, तो सबसे पहले जैसे मैंने आपको बात बताया कि अपडेट जो है काफी क्विकली हुआ है, हमेशा थोड़ा ज्यादा टाइम लगता है, कभी होता है कभी नहीं होता है, लेकिन इस बार फेयरली क्विक था। लेकिन अपडेट का यहाँ पे कोई बटन आ जाता, सॉफ्टवेयर अपडेट मैन्युअली आपको करने का, तो ज्यादा बेटर रहता। सेकंड चीज यहाँ पे जो इसके डिटेल्स है वो चेक कर लेते हैं। तो किन एयरपॉड्स के लिए आया है ये अपडेट वो देख लीजिए। एयरपॉड्स प्रो 2 विद USB-C या फिर लाइटनिंग, दोनों के लिए 7B21 है, और यहाँ पे एयरपॉड्स 4 जो है इनके लिए 7B20 है। और अगर ये नॉइस कैंसिलेशन वाले हैं जैसे मेरे पास है तो इनके लिए भी 7B20 ही आपको देखने मिले। इसके अंदर एक इंपॉर्टेंट चीज फिक्स हुई है, खास करके जो मैंने एयरपॉड्स प्रो 2 के अंदर महसूस किया, कल ही मैं बाहर गया था तो ये मैंने इस्तेमाल किए थे वॉइस कॉल्स करने के लिए, जिसमें वॉइस जो है थोड़ी सी क्रैकिंग साउंड आ रहा था उसमें मुझे, और थोड़ा सा जो है ऑडियो भी कहीं कहीं स्किप हो जा रही थी उसमें। अगर आप कुछ वीडियोस वगैरह देख रहे हो थोड़ा स्किप हो रहा था, वो उतना नहीं था, लेकिन वॉइस क्रैकिंग थोड़ा ज्यादा था, तो वो एप्पल ने इस वाले अपडेट में फिक्स कर दिया। तो कॉल्स के दौरान ये आपको इशू अब नहीं आना चाहिए। सेकंड चीज है, जिन लोगों को हेड जेस्चर में प्रॉब्लम आ रहा था, तो दोनों ही एयरपॉड जो है ये हेड जेस्चर को सपोर्ट करते हैं। एक बार मैं आपको दिखा देता हूँ, सेटिंग में लेके चलता हूँ आपको, और यहाँ पे एयरपॉड्स की सेटिंग है हमारी, और यहाँ पे नीचे चले जाते हैं और ये है हेड जेस्चर। यहाँ पे हेड जेस्चर ऑन है। हेड जेस्चर जो है बहुत सारे लोगों के एयरपॉड्स में चल नहीं रहे थे सही से, तो अभी आपको ये चलते नजर आएंगे प्रॉपर्ली। तो एक बार आप इसको ट्राई जरूर करना ये अपडेट करने के बाद। आप लोग जानते हैं कि कुछ कंट्रीज में खास करके यूएस वगैरह में जो है आपको एयरपॉड्स प्रो 2 अगर आपके पास है तो आपको हियरिंग एड का ऑप्शन उसमें देखने मिल रहा है, लेकिन क्या इंडिया के लिए आया है तो यहाँ पे बिल्कुल भी वो ऑप्शन अभी हमको देखने नहीं मिल रहा है। अभी तक जो है वो ऑप्शन इंडिया में एनेबल नहीं हुआ है, आगे जाके में भी होगा, लेकिन उसको मुझे लगता है बहुत ज्यादा टाइम लग गया क्योंकि उसके लिए अप्रूवल्स वगैरह की जरूरत होती है। और AirPods Pro 2 as well as AirPods 4 के अंदर नॉइस कैंसिलेशन में आपको थोड़ा सा इंप्रूवमेंट भी देखने मिलेगा इस अपडेट के अंदर। तो एक बार वो भी आप चेक कर लेना, चेक करके आप मुझे फीडबैक दे सकते हैं कॉमेंट सेक्शन में। मैंने महसूस किया ऐसा कि थोड़ा सा हल्का सा नॉइस कैंसिलेशन जो है यहाँ पे बेटर निकल के आ रहा है एयरपॉड्स प्रो 2 और एयरपॉड्स 4 में। इसके अलावा यहाँ पे आपको कुछ नया, ऐसा कोई नया फीचर जो है खास तौर पे देखने नहीं मिलने वाला। यही चीजें थी जो यहाँ पे एप्पल ने फिक्स किया है। मेजरली जो अपडेट है ये एक बग फिक्स वाला अपडेट है। यहाँ पे देखिए ये जो अपडेट के अंदर जो है क्या कुछ नया रहता है एप्पल कभी मेंशन करता नहीं है, एक्सेप्ट फॉर के उन सिनेरियोज में जहाँ पे कुछ एक्चुअल में नया आपको देखने मिलेगा। देखिए यहाँ पे bug fixes and improvement, bug fixes and improvement इतना ही लिखा है। इसके अलावा Connectivity काफी क्विक है, आपके सामने ही मैंने कनेक्ट करके जो है इनको बता दिया, तो यहाँ पे Connectivity में कोई इशू नहीं आ रहा है। और जो ऑटोमेटिकली स्विचिंग होती है एयरपॉड्स की, यहाँ पे मेरे iPhone से कनेक्टेड है, अगर मैं साथ में आईपैड भी लेके आ जाऊँ उस पर कुछ करने लगूँ तो क्विकली जो है स्विच भी हो रहा है, ये मैंने महसूस किया। तो यहाँ पे इसके अंदर भी कोई दिक्कत नहीं आ रही है। तो ये थी गाइस पूरी कहानी एयरपॉड्स प्रो 2 और AirPods 4 with ANC without ANC के नए फर्मवेयर वर्जन 7B20 और 7B21 की। क्या आपने अपने एयरपॉड्स अपडेट किए, आप कौन सा एयरपॉड्स इस्तेमाल करते हो, जो भी आप सोचते हो इसके बारे में, जो आपके थॉट्स है, जो आपका फीडबैक है, तो कमेंट्स में लिख के मुझे बता सकते हो। उम्मीद करता हूँ दोस्तों आपका वीडियो पसंद आएगा, पसंद आएगा लाइक शेयर जरूर कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। Good bye.